जब हम Deep Learning के फ्रेमवर्क्स की बात करते हैं तो दो किस्म के फ्रेमवर्क्स हैं, एक है वाइडर नेटवर्क्स, एक है Deeper Networks. अब इन दोनों में डिफरेंस क्या है ये मैं किसी और मॉड्यूल में डिस्कस करूंगा, लेकिन Deeper Networks का बिल्कुल आसान लफ्ज़ों में मानी ये होते हैं, अगर कोई आपसे इंटरव्यू में या कभी भी कोई क्वेश्चन करे कि what are Deeper Networks, तो आप सिंपल आंसर ये दे सकते हैं जिनमें हमारे पास नंबर ऑफ लेयर्स ज़्यादा हों। इसी चीज़ को फोकस करने के लिए अगर मैं यहाँ पर एक एग्जांपल दिखाना चाहूँ तो वो यहाँ पर बड़ी स्ट्रेट अवे होगी। अच्छा, मैं फिर पहले थोड़ा सा प्रॉब्लम फार्मुलेट करता हूँ कि अभी हम कहाँ पे मौजूद हैं और ये फिगर क्या बता रही है। बेसिकली ये फिगर मैंने इंटरनेट से ही ली है और ये हमारे पास एक चैलेंज है जिसका नाम था हमारे पास image net large scale video retrieval challenge, जो मैंने अभी भी बताया था, और ये काफ़ी अरसे से हमारे पास हो रहा है और जिसमें इस फिगर में हमने 2010 से लेके 2015 तक के रिजल्ट दिखाए हैं और ये हम कंपेयर क्या करना चाह रहे हैं ये मैं अभी इस तरफ आऊँगा। हुआ ये है कि 2010 में जो उसका रिजल्ट था उसमें 28.2 जो है वो एरर रेट आ रहा था, फिर 2011 में 25.8 आया और 2012 में आया 16.4। इसको हमने ये कहा था कि ये बहुत ज़्यादा एब्रप्ट चेंज है या बड़ा सेटिस्फैक्ट्री चेंज है ह्यूमन के लिए, बड़ा इंप्रूव इंप्रूव रिजल्ट था और यही हिट होने की भी रीज़न थी Deep Learning फ्रेमवर्क्स की। उसके बाद ये रिड्यूस हुआ 11.7 पे, फिर ये 7.3 पे, फिर 6.7 पे, फिर 3.57 पे। ये तो है हो गई रिडक्शन इसकी यहाँ पे। अब ये उसकी वजह है, बेसिकली रीज़न क्या है, वो ये थी कि जैसे जैसे हमारे पास नंबर ऑफ लेयर्स बढ़ी Deep Learning के आर्किटेक्चर्स की, वैसे वैसे रिजल्ट्स हमारे पास रिड्यूस हुए। फॉर एग्जांपल 2010 और 11 में बात करें तो ये सिंगल लेयर थी, इसमें Deep Learning का कंसेप्ट नहीं था, ये शैलो भी हम इन्हें कहते थे। 2012 में हमारे पास आई 8 लेयर, 13 में भी 8 लेयर, 14 में 19 लेयर्स, फिर 22 लेयर्स और फिर रेजनेट में 152 लेयर्स। इस मॉड्यूल में जो है अभी हम फोकस करेंगे यहां तक सिर्फ, और इसके लिए जो वर्ड लिखा है VGG, visual geometric group, जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का ग्रुप है, उनके आर्किटेक्चर हम तक हम अभी बात करेंगे और उनके रिजल्ट देखेंगे कि वो कैसे आए और क्या था उसमें। बाकी चीज़ों को और इससे पहले का हम देख चुके हैं और इससे अगले वाला जो है वो नेक्स्ट मॉड्यूल्स में देखेंगे। अच्छा, मैं दोबारा फार्मुलेट कर दूं जो प्रॉब्लम क्या था या इसको कैसे हम कहेंगे। हम देख रहे हैं कि Deeper Networks क्या हैं और उनका इमेज रिट्रीवल फ्रेमवर्क का जो चैलेंज है उस पर क्या परफॉर्मेंस है। अगेन हमारा स्कोप बड़ा लिमिटेड है कि जो इमेज नेट का लार्ज स्केल वीडियो रिट्रीवल का चैलेंज था जिसमें 1000 इमेज की कैटेगरीज थी, आप इमेज देते हो 1000 कैटेगरीज में से वो लेबल लगा देता है, ये उसका स्कोप है। और अभी हम सिर्फ क्या साबित करना चाह रहे हैं कि लेयर्स के साथ साथ जो है वो रिजल्ट इंप्रूव हुए हैं। अच्छा, अब यहाँ पे एक छोटी सी एग्जांपल मैं देना चाहूँगा। पहले वो थी जो हमने एलेक्सनेट पढ़ा था, उसकी तरह का एक सिमिलर आर्किटेक्चर था जिसका ना, नाम था ZF net. It was similar to AlexNet but क्या था, Convolution 1 जो थी उसमें हमने क्या किया, 11 बाई 11 साइज की बजाय हमने क्या कर दिया, 7 बाई 7 का फिल्टर लगाया और उसका स्टार्ट कर दिया 2।
सिमिलरली Convolution 3 4 5 में भी हमने 384, 384 और 256 फिल्टर्स के बजाय हमने फिल्टर्स के साइज को चेंज कर दिया और इसकी वजह से जो एरर था वो 16.4 से आ गया 11.7 के ऊपर। यही चीज़ हमने यहाँ पे ही दिखाई भी है कि 16.4 से 11.7 पे आया। तो यहाँ पे मैं लिख भी देता हूँ कि है ZF Net का आर्किटेक्चर। तो इसमें बेसिकली हुआ हुआ क्या है कि शुरू में जो हमारे पास है, मैं दोबारा वापस आता हूँ कि जो हमारे पास शुरू वाले थे बड़े जो फिल्टर्स थे उनकी जगह हमने छोटे फिल्टर्स लगाए और आगे हमने फिर बड़े फिल्टर लगाए। अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर इसको हम सोचें भी सही तो क्या रीज़न होगी इसका। मैं आपको एक गेस दूंगा, लेकिन राइट आंसर आपने हमें देखना भी है, ढूंढना है और हमें बताना भी है, हमें कमेंट्स में बताना भी है। बेसिक सा गेस सिर्फ ये है, वो ये है कि जो लो लेवल फीचर होते हैं वो जेनेरिक होते हैं और जो हाई लेवल फीचर हैं वो स्पेसिफिक होते हैं। इसका मतलब ये है कि जो लो लेवल फीचर्स हैं उनके ऊपर आप फिल्टर एक टाइप का लगा सकोगे, साइज आप खुद सोचो क्या होगा, छोटा या बड़ा। और जो हाई लेवल फीचर्स हैं वो स्पेसिफिक होते हैं, उन पर भी आप फिल्टर डिसाइड कर सकते हो कि बड़ा लगना चाहिए या छोटे साइज का। तो अब आपने आंसर खुद सोचना है कि भाई क्यों ZF Net ने बेहतर परफॉर्मेंस दी as compare to AlexNet ने, कि जबकि सिर्फ और सिर्फ यही उसमें डिफरेंसेस थे जो मैंने अभी यहाँ पे लिस्ट डाउन किए हुए हैं। मूविंग ऑन, VGG net की अगर बात करें तो error reduce from 11.7 to 7.3 अभी हमने स्क्रीन में देखा। AlexNet had 8 layer, VGG has two versions called VGG 16 and VGG 19। Video geometry group 16 और उनका फिर दूसरा वर्जन है 19 का। जैसे नाम से ही पता है कि 16 में 16 लेयर्स होंगी और 19 में 19 लेयर्स होंगी। They increase number of layers but reduce the size of the filters. अब इसका क्या फायदा होगा हमारे पास? अब ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लेट से मेरे पास एक इमेज है, लेट से मैं कहता हूँ हंड्रेड बाई हंड्रेड का, और मैं उसके ऊपर एक फिल्टर लगा रहा हूँ टेन बाई टेन का। लेट से मैं टेन बाई टेन के फिल्टर को हटा के अगर उस पर फाइव बाई फाइव का लगा दूं तो क्या फायदा होगा करने का? इसी का आंसर अभी हम थोड़ी देर तक देते हैं। अच्छा जी, स्टेटमेंट पढ़ते हैं। Smaller filters need fewer parameters. ये तो आंसर सीधा ही आ गया हमारे पास। क्या अगर हमारे पास फिल्टर का साइज कम हो, जैसे फाइव बाय फाइव का है, तो क्या होगा? Smaller filters need fewer parameters. Answer क्या होगा इसका बता सकते हैं? लास्ट मॉड्यूल में लास्ट मॉड्यूल में हमने बताया था कि जब हम पैरामीटर्स की बात कर रहे थे जो हमारे ट्रेनिंग के दौरान लर्न होते हैं, वो पैरामीटर जो हम लर्न करते हैं ड्यूरिंग ट्रेनिंग, उसमें हमारे पास फार्मूला क्या था? Width into height into depth into number of filters. तो अगर हमारे पास वो जो फिल्टर हैं वो स्मॉलर साइज के हैं तो लामाला क्या है, फाइव बाय फाइव का जो साइज होगा या जो पैरामीटर्स होंगे वो पच्चीस बनेंगे और टेन बाय टेन के कितने थे वो सौ थे। तो ये काफ़ी ज़्यादा रिडक्शन है। तो यही इन्होंने भी फार्मूला किया कि वीजीजी नेट में क्या किया इन्होंने कि इन्होंने लेयर्स को बढ़ा दिया लेकिन साइज ऑफ फिल्टर्स को रिड्यूस कर दिया। अभी हम इसकी और डिटेल भी देखते हैं अभी। अच्छा, अब इसकी एक मैंने प्रैक्टिकल एग्जांपल समझाने के लिए सिर्फ दी है। Stack of three stack of three convolution filters of three by three size layer has same effective receptive field as of one seven by seven convolution layer. ये बात समझ आती है? नहीं आती? नहीं आती। बेसिकली है क्या, मैं अगली फिगर पे भी अभी दिखाऊंगा कि मेरे पास अगर ये सेवन बाय सेवन का हो ठीक है ना। तो इसमें क्या 49 सेल्स टोटल हैं सेवन बाई सेवन का। इसको कवर करने के लिए, पूरे को कवर करने के लिए, अब क्या है कि अगर मैंने इसे पढ़ना है सेवन बाई सेवन वाले को, तो मैं एक सेवन बाई सेवन का फिल्टर बना सकता हूँ, वो इस पर एज इट इज़ मैप हो जाएगा, क्लियर इसके ऊपर आके हम पुट कर देंगे। दूसरा तरीका क्या है कि हम तीन फिल्टर बनाएं थ्री बाय थ्री के, तो वो क्या करेंगे, वो भी इसके ऊपर मैप हो जाएंगे। अभी हम नेक्स्ट स्लाइड में दिखाते भी हैं इसको। अब फायदा हमारे पास क्या हो रहा है, अगर ये सेवन बाय सेवन का इसके ऊपर मैप करें तो ये सेवन इंटू सेवन होता है फोर्टी नाइन पैरामीटर्स, लेकिन अगर हम थ्री फिल्टर बनाए थ्री बाय थ्री के तो हमारे पास क्या बनता है, टोटल बनते हैं ट्वेंटी सेवन फिल्टर्स। ये चीज़ हमने यहाँ भी बताई है कि if we have three filters of size three into three into one तो वो हमें ट्वेंटी सेवन पैरामीटर्स चाहिए, अगर वो सेवन बाय सेवन के होते तो फोर्टी नाइन पैरामीटर्स होते। Receptive field means the area on which convolution operation is applied. तो अगेन जैसे मैंने अभी कहा था कि जब मैं इसको उठा के रखता हूँ तो Convolution ऑपरेशन क्या होता है कि इसके ऊपर डायरेक्ट हम इस पर अप्लाई करते हैं मिडल पिक्सल पे और फिर उसके ऊपर मूव करते रहते हैं। तो अगर हम इसी तरह बात करें, we say that seven by seven filter has a receptive field of seven by seven, eleven by eleven filter has a receptive field of eleven by eleven. Let's say इसको थोड़ा सा प्रैक्टिकली देख भी लेते हैं। ये हमने बनाया सेवन रोज और ये सेवन कॉलम्स, और ये हमने किया stack of three three by three filters with S is equal to one. ये हमने क्या किया, देखें ये है हमारे पास पहला फिल्टर थ्री बाय थ्री का, ये है हमारे पास दूसरा फिल्टर जिसमें एक रो ओवरलैप हो गई है, फिर ये है तीसरा फिल्टर, ठीक है। इसी तरह फिर ये एक फिल्टर, ये फिर ओवरलैप का फिल्टर आएगा, फिर ये एक ओवरलैप का थ्री बाय थ्री का, फिर ये थ्री बाय थ्री, ये फिर ओवरलैप होगा और ये फिर ये ओवरलैप होगा। तो आप आराम से देख सकते हैं कि इसमें जो है हमारे पास बन रहा है बेसिकली ये। अच्छा, अब अगर इसे गिनते हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात और ये सेवन बाय सेवन का ही है, लेकिन अगर जब फिल्टर को आप अप्लाई करने की बात करते हैं तो ये हमारे पास कितना हो रहा है, एक दो तीन, और ये तकरीबन नौ बनता है, नाइन इंटू थ्री ये बनता है ट्वेंटी सेवन, और ये अगर हम देखें सेवन बाय सेवन ये बनता है फोर्टी नाइन। तो ओवरऑल क्या इफेक्ट होगा, स्मॉलर साइज का फिल्टर अप्लाई करने का हमें टोटल नंबर ऑफ पैरामीटर जो है वो कम हो जाएंगे, रिड्यूस हो जाएंगे, और यही फिर जैसे जैसे हमारे पास लेयर्स बढ़ाते जाते हैं हम साइज को रिड्यूस करते रहते हैं। अच्छा जी, फाइनली अब क्या है, वीजीजी नेट की अगर हम बात करें तो इसका आर्किटेक्चर कुछ इस तरह से था। इनपुट लेयर है, फिर थ्री बाय थ्री के Convolution के सिक्सटी फोर फिल्टर्स लगे हुए हैं, फिर सिक्सटी फोर फिल्टर्स हैं, फिर Pooling लेयर है, फिर one twenty eight, one twenty eight size के फिल्टर्स लगे हुए हैं, सो ऑन, इस तरह हमारे पास चलते गए हैं। एंड में फोर जीरो नाइन सिक्स हमारे पास अगेन फुली कनेक्टेड लेयर्स में आए हैं, और फिर हम वन थाउजेंड का सॉफ्ट मैक्स का फंक्शन लगाते हैं और फिर उसमें रिजल्ट जनरेट कर देते हैं। तो ये वीजीजी नेट का आर्किटेक्चर है। फाइनल नोट क्या है हमारे पास, वीजीजी नेट में एलेक्स नेट जो था उसके अंदर हमें तकरीबन 60 मिलियन पैरामीटर चाहिए थे। कैसे, हमने तो उस वक्त सिर्फ देखा था शायद 135,000, तो वो आपको याद रखना चाहिए वो सिर्फ फर्स्ट लेयर के लिए था, Convolution की फर्स्ट लेयर के लिए। इसी तरह फिर Convolution की पांच लेयर्स थी तो उनके आएंगे हमारे पास पैरामीटर्स, फुली कनेक्टेड लेयर्स की तीन लेयर्स थी उनके फंक्शन आएंगे, तो सब मिला के रफली हमारे पास 60 मिलियन थे। और जो वीजी सिक्सटीन था उसके हैं वन थर्टी एट मिलियन। अब सुनने में ये वन थर्टी एट काफ़ी बड़ा लगेगा, लेकिन अगर हम वैसे देखें तो जो आ, हमारे पास एलेक्स नेट था उसमें हमारे पास लेट से जी टोटल जो लेयर्स थी वो आठ थी, और यहाँ पे जब हम वीजीजी सिक्सटीन के ऊपर चले गए तो इसमें हमारे पास लेयर जो है वो फिफ्टी टू है लेट से। तो अब क्योंकि नंबर ऑफ लेयर्स काफ़ी बढ़ गई हैं उसके लिहाज से पैरामीटर्स बहुत ज़्यादा नहीं है।
प्लस क्या है कि with the passage of time क्या हुआ कि ग्रोथ हुई है हमारे पास जीपीयू या प्रोसेसिंग पावर की, तो ये प्रोसेसिंग पावर के अंदर हमारे पास आया। तो AlexNet में हमने क्या किया था, क्योंकि आठ लेयर्स थी और उस वक्त प्रोसेसिंग पावर भी कम थी, दो जीपीयू लगाए थे, पैरेलल प्रोसेसिंग हुई थी। अब हम एक ही गो में कर लेते हैं। तो फिलहाल जो है हम वीजीजी नेट के ऊपर हैं अभी, और मैं फिर रिपीट कर देता हूँ, वीजीजी नेट के अंदर हमारे पास आइडिया सिंपल क्या है कि शुरू में जो हमने फिल्टर्स लगाने हैं वो बड़े साइज़ के बजाय छोटे साइज़ के हों, और जितने छोटे साइज़ के फिल्टर होंगे हमारे नंबर ऑफ पैरामीटर्स भी कम होंगे, हमें लर्निंग के लिए कम प्रोसेसिंग रिक्वायर्ड होगी।